बेमेतरा की घटना को लेकर कल राजधानी रायपुर में विहिप और बीजेपी कार्यकर्ताओं द्वारा आह्वान किया गया, जिसमें कार्यकर्ताओं द्वारा भाटागांव चौक हाईवे में चक्काजाम और बस में की गई तोड़फोड़ के मामले में पुलिस ने सख्त रुख अपनाया। पुलिस ने भाजपा नेताओं के खिलाफ मामला दर्ज किया है। थाना टिकरापारा और थाना गोल बाजार में भाजपा नेता और कार्यकर्ताओं के खिलाफ नामजद एफआईआर की गई है। पहला मामला थाना टिकरापारा का है। सुबह बंद करवाने निकले भाजपा कार्यकर्ताओं ने बस स्टैंड में तोड़फोड़ की। वहीं दूसरा मामला थाना गोल बाजार का है, जहां जयस्तंभ चौक में चक्का जाम किया था, जिसमें भाजपा के बड़े नेता केदार गुप्ता, संजू नारायण सिंह और विहिप नेता चंद्रशेखर वर्मा, घनश्याम चौधरी और अन्य के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया गया।